Hello everyone, welcome back to my channel. ये जो वीडियो है ये रहेगा बेसिकली एप्लीकेशन फॉर्म के लिए रिक्रूटमेंट। यहाँ पर HSSC के द्वारा, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा पीजीटी संस्कृत की वैकेंसीज के ऊपर रहेगा ये वीडियो। जैसा आप देख रहे होगे ये Official website है, यहाँ से एडवर्टाइजमेंट नंबर एक दो हज़ार इक्कीस, Haryana staff selection commission, base number sixty seven to seventy, sector two Panchkula website है। ये Official website है, आप यहाँ पे भी जाके Official website से आप ये पता कर सकते हैं कि इस पर कितनी वैकेंसीज हैं और क्या प्रोसीजर रहेगा। ठीक है, द सेकंड थिंग इज यहाँ पे देखिए ये क्या है, डेट ऑफ पब्लिकेशन, ये पब्लिश हुई है भाई ग्यारह दो दो हज़ार इक्कीस को, ग्यारह फरवरी को। ओपनिंग डेट है आपकी सबमिशन फॉर्म की, आप फॉर्म फिल कर सकते हैं सोलह तारीख से। क्लोजिंग डेट है सबमिशन फॉर्म की तीन मार्च और closing date for deposit of fee six March. Table of content में देखिए, मतलब ये लिखा है कि पेज नंबर एक पे क्या होगा, दो पे क्या होगा, ये सारी चीज़ हैं। मैंडेटरी में जो ऑप्शन है पेज नंबर सेवन पे, document to be uploaded with application form mandatory, आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ेंगे एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। फिर देख लीजिए इनविटेशन एप्लीकेशन में क्या है, टोटल कितनी पोस्ट हैं, 534 post of PGT Sanskrit, group B service mention under paragraph 2.1 through the URL address, ये यूआरएल एड्रेस है, होम पेज ये है। और 16 को ये पब्लिश, मतलब पब्लिश तो हो गई है, 16 से आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। तीन मार्च रहेगी लास्ट डेट, क्लोजिंग डेट है। Procedure instruction guidelines for the online filling of application form क्या क्या है, apply online well in advance without waiting the last date से पहले ही सबमिट करा दीजिएगा। The candidate belonging to reserve categories who wish to apply against the post meant for general category should deposit the application fee as prescribed the general category. अगर जो भाई जनरल कैटेगरी का है उसको जनरल कैटेगरी के अकॉर्डिंग ही फ़ी देनी होगी, जो एस सी बी सी का है उसको अपनी कास्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर फ़ी देनी होगी। Please read the instruction and the procedure carefully before you starting filling the online application. जब भी फॉर्म भरो तो सारे सेक्शन वहाँ पे चेक जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। After the filling of the online application form आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड जनरेट होगा वहाँ से, तो वो प्रिंट आउट लोगे तब आपको वहाँ पर दिख जाएगा। और वो सेव भी रखना है ताकि आप वो पासवर्ड और रजिस्ट्रेशन के थ्रू जब अपना एडमिट कार्ड आएगा तो उसके थ्रू आपका निकल जाएगा, ठीक है। और देख लीजिए क्या क्या है इंपॉर्टेंट नोट में देख लीजिए। Candidate are advise to fill their application form carefully such as name, father, mother name, date of birth, category, qualification, marks obtained, passing year, photo signature detail and fee etcetera. No request for the change of any particular of the online application form shall be entertained by the Haryana Staff Selection Commission after submission of application form. मतलब कई बार होता है भाई कुछ मिस्टेक्स हो जाती हैं एप्लीकेशन फॉर्म में, तो गलती ना करिएगा, ठीक है। Special instruction for filling application form, the online application can be filled up this URL address है।
और आपको क्या क्या करना है, एलिजिबिलिटी कंडीशन देखनी है। इसमें आपकी जो योग्यता है ना, वो या तो आपका पीजी होना चाहिए संस्कृत में या फिर आचार्य प्लस बीएड होना चाहिए, ठीक है। शॉर्ट लिस्टिंग कैंडिडेट को shall be done on the basis of particular filled in online application form for which he shall have to add upload supporting document in case of variation into candidature shall be cancelled. तो ऐसा मत करना। और अगर आपके पास ये वाली चीज़ है reserve category S C, B C A, B C B, E W S का है तो वो आप ज़रूर लगाइएगा। आप अपने डॉक्यूमेंट्स अच्छे से वहाँ पर फिल कर दीजिएगा। 534 पोस्ट हैं PGT Sanskrit rest of Haryana. Detail of the post and the qualification, essential qualification में देख लीजिए भाई क्या क्या है। आपके पास मैट्रिकुलेशन या हायर लेवल पर हिंदी और संस्कृत में से एक सब्जेक्ट मैंडेटरी है। Certificate of having qualified Haryana teacher eligibility test HTET आपका क्वालिफाइड होना चाहिए, या फिर आपका एस्टेट जो स्कूल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट था वो आपका क्वालिफाई होना चाहिए। Good academy record, candidate having 50% marks after taking average of any three examination ten plus two graduation, इनमें से किसी में आपके 50% मार्क्स होने चाहिए। However the candidate must have at least 50% marks in the PG. आपका जो पोस्ट ग्रेजुएशन है जिसके बेस पे आप फॉर्म फिल करोगे वहाँ पर आपके 50% मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। ये सब कर सकते हो। और अगर कोई भाई PGT computer science, in case of PGT computer science the candidate must have at least 55 मांग रखे हैं, ठीक है। एमए संस्कृत हो या फिर Acharya with at least 50% marks and BEd हो आपके पास, लैंग्वेज टीचर कोर्स हो, ओरिएंटल ट्रेनिंग, आपको सब कुछ वहाँ पे लगा देना है। एज है, एज की देख लीजिए, एज है भाई 18 टू 42 और पे स्केल है आपका यहाँ पर सैंतालीस हज़ार छः सौ से एक लाख इक्यावन हज़ार, ठीक है, एक लाख इक्यावन सौ सौ तक। कितनी कितनी पोस्ट किसके बंटवारे में आएंगी देख लीजिए। टोटल जनरल की आएंगी यहाँ पर 325, S C 119, B C A 59, B C B 31, E W S की 0 है, टोटल पोस्ट हैं 534, ठीक है। अब यहाँ पर E S M 5% horizontal में देखिए, जनरल की 16 है, एस सी की 6 है, बी सी ए की 3 है, बी सी बी की 2 है। यहाँ पर 3% post reserved for E S P, general 10, S C 4, ये आप देख लीजिएगा, जो हैंडीकैप वगैरह हैं उनकी भी हैं। ये सारा नोट है आपके पास, ये देख लीजिएगा, आप ज़रूर पढ़ के जाइएगा। रिलैक्सेशन किस किस को मिलता है एज में कैटेगरी वाइज, और post of the category number is 1, male female के लिए जनरल के लिए पाँच सौ रुपये चार्ज है, फीमेल के लिए 125 है, हरियाणा से रेजिडेंशी हो। S C B C E W S candidate के लिए मेल के लिए 125 और फीमेल के लिए 75 है, ठीक है। मतलब सभी जो फीमेल होंगी ना जो हरियाणा की हैं उनको एक सौ पच्चीस रुपये का फॉर्म भरना होगा, और जो बाहर की हैं लेकिन फीमेल है तो पाँच सौ रुपये ही लगेंगे, मेल के पाँच सौ ही लगेंगे जनरल कास्ट के लिए, और एस सी बी सी का यहाँ पर 125 रहेगा मेल और फीमेल रहेगी 75। Criteria for the selection examination and the syllabus, आपका जो रिटन एग्जाम होगा 90 मार्क्स का होगा, socio economic criteria and experience 10 marks का होगा, भाई 75 परसेंट सिलेबस भी देख लीजिए, 75 परसेंट वेटेज रहेगी general awareness, reasoning, math, science, computer, English, Hindi and concerned और relevant subject as applicable. 50 percent weightage रहेगी history, current affair, literature, geography, civics, environment, culture etcetera of Haryana. Haryana की ये बढ़ के जाएगा और जिस चीज़ को एज रिलैक्सेशन मिली है वो देख लीजिएगा यहाँ पर। Examination schedule in the month of आपका या तो सीबीटी हो सकता है या तो ओएमआर बेस्ड हो सकता है, कैसे भी हो सकता है, अभी पता नहीं है, ऑनलाइन भी हो सकता है, ऑफलाइन भी। और फोर्टीन मार्च इन्होंने दी है डेट टाइम को, ठीक है, तो आप ये देख लीजिएगा। So thank you so much video देखने के लिए। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन कुछ अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। So thank you so much, thank you to watching video.